जी हाँ नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का RS news के एक और नए वीडियो में। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि आखिरकार जो किंग्स इलेवन पंजाब और सनराइजर्स हैदराबाद के बीच में मुकाबला खेला गया, उसी के बारे में तो आप सभी बिल्कुल बने रहिएगा और साथ में आपको हम इस मुकाबले का पूरा वीडियो भी दिखाएँगे। तो आप सभी इस वीडियो को ज़रूर अंत तक देखिएगा और वहीं दोस्तों, अगर आप भी कप्तान david warner और KL Rahul को एक अच्छा ओपनर खिलाड़ी मानते हो तो अभी इस वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिएगा और साथ में हमारे चैनल RS news को सब्सक्राइब करके बेल की घंटी को ज़रूर दबाना, जिससे कि आपको cricket से जुड़ी तमाम जानकारियाँ और अपडेट सबसे पहले देखने के लिए मिलती रहे। तो चलिए अब आपका ज़्यादा समय ना लेते हुए बात करते हैं इस पूरी खबर के बारे में। दोस्तों, जैसे कि आप सभी को पता है कि इंडियन प्रीमियर लीग के तेरहवें सीज़न का बाईसवां मैच दुबई के मैदान पर सनराइजर्स हैदराबाद और किंग्स इलेवन पंजाब के बीच में खेला गया, जहाँ पर इस मैच में हैदराबाद के कप्तान david warner ने टॉस जीतकर पहले बल्लेबाजी करने का फैसला किया। तो वहीं पहले बल्लेबाजी करते हुए हैदराबाद की टीम ने jonny bairstow और david warner के अर्धशतकों के दम पर 20 ओवर में छह विकेट खोकर 201 रन बनाए। तो इस तरह किंग्स इलेवन पंजाब के सामने जीत के लिए 202 रनों का लक्ष्य था। तो वहीं दोस्तों बात करें हैदराबाद की टीम की तो हैदराबाद की टीम जब बल्लेबाजी करने के लिए मैदान पर उतरी थी पहले तो कप्तान david warner और jonny bairstow के दम पर उन्हें काफ़ी अच्छी शुरुआत मिली और इन दोनों ही खिलाड़ियों ने पावर प्ले में अट्ठावन रन जोड़े थे। तो वहीं हैदराबाद की तरफ़ से jonny bairstow ने अट्ठाईस गेंदों में अर्धशतक जड़ा तो वहीं कप्तान david warner ने सैंतीस गेंदों में अपना अर्धशतक पूरा किया था। हालाँकि पंद्रहवें ओवर में कप्तान david warner बावन रन बनाकर आउट हुए और हैदराबाद की टीम को यह बड़ा झटका रवि बिश्नोई ने दिया था। और वहीं दूसरा झटका भी हैदराबाद की टीम के खिलाड़ी रवि बिश्नोई ने दिया, जिन्होंने सत्तानवे रनों के निजी स्कोर पर jonny bairstow को चलता किया और टीम को तीसरा झटका मनीष पांडे के रूप में लगा, जो कि अर्शदीप की गेंद पर उन्हीं के हाथों एक रन बनाकर आउट हुए। तो वहीं सनराइजर्स हैदराबाद को चौथा झटका अब्दुल समद के रूप में लगा, जो कि आठ रन बनाकर आउट हुए। और इसी के साथ निर्धारित बीस ओवर में सनराइजर्स हैदराबाद की टीम ने अपने छह विकेट खोते हुए 201 रनों की पारी है 201 रन बनाए और 202 रन के जवाब में उतरी किंग्स इलेवन पंजाब की शुरुआत बिल्कुल भी खास नहीं रही। जी हाँ दोस्तों, मयंक अग्रवाल मात्र नौ रन बनाकर ही अपना विकेट गवा बैठे और वो रन आउट हुए। और वहीं खलील अहमद की गेंद पर आक्रामक शॉट लगाने की कोशिश में प्रभ सिमरन सिंह भी अपना विकेट खो बैठे और इसी के साथ किंग्स इलेवन पंजाब की टीम को ये दूसरा बड़ा झटका लगा था। और फिर तीसरा झटका KL Rahul के रूप में किंग्स इलेवन पंजाब की टीम को लगा, जो कि अभिषेक शर्मा की गेंद पर केन विलियमसन के हाथों में कैच थमा बैठे। और इसी के साथ KL Rahul ने आज के इस मुकाबले में सोलह गेंदों में ग्यारह रन बनाए। दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आप सभी को प्लेयर्स रिपोर्ट के बारे में बताना चाहता हूँ। दोस्तों, जैसा कि आप सभी जानते हैं कि ये जो सीज़न है वो ipl का चल रहा है और अभी हम सब स्टेडियम से दूर हैं। पर मैं आप सभी को बताने वाला हूँ घर बैठे मैच एंजॉय करने और पैसा कमाने के लिए एक शानदार ऐप के बारे में, जिसका नाम है प्लेयर्स रिपोर्ट। जन दोस्तों, प्लेयर्स रिपोर्ट पर भुवनेश्वर कुमार, स्मृति मांधना जैसे खिलाड़ी अपनी फेवरेट टीम के साथ प्लेयर्स रिपोर्ट पर खेल रहे हैं। और दोस्तों, प्लेयर्स रिपोर्ट की खास बात यह है कि अगर आप अपने दोस्त को रेफर करते हो इस ऐप को तो आपको और आपके दोस्त को पचास रुपए यहाँ पर मिलते हैं। और इतना ही नहीं, अगर आपके दोस्त दोस्त गेम को ज्वाइन करेगा तो उसके ज्वाइनिंग अमाउंट का दो परसेंट आपके वॉलेट में ट्रांसफ़र किया जाएगा। तो दोस्तों, आपकी गेमिंग स्किल्स आपको मालामाल बना सकती है। और दोस्तों, अब हर ipl मैच में आप यहाँ पर ज्वाइन कर सकते हैं और प्लेयर्स स्पोर्ट का मेगा कॉन्टेस्ट जहाँ उनके गारंटीड पोर्ट्स में सिर्फ़ आप उन्नीस रुपए डालकर जीत सकते हो लाखों में। तो देर ना करें, नीचे डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक पर जाकर क्लिक कीजिए और आज ही डाउनलोड कीजिए प्लेयर्स स्पोर्ट ऐप और आज से ही लाखों रुपए कमाना शुरू कीजिए। तो वहीं दोस्तों, फिर चौथा झटका ग्लेन मैक्सवेल के रूप में लगा, जो कि सात रन बनाकर आउट हुए और फिर मनदीप सिंह छह रन बनाकर आउट हुए और वहीं फिर बल्लेबाजी करने के लिए आए मुजीबुर रहमान, मात्र एक रन बनाकर ही jonny bairstow को एक कैच थमा बैठे थे। तो जिसके चलते ये भी कुछ ज़्यादा शानदार प्रदर्शन नहीं कर पाए। हालाँकि दोस्तों, nicholas pooran ने किंग्स इलेवन पंजाब की पारी को थोड़ा सा संभालने की कोशिश तो करी, लेकिन वो अंत में सतहत्तर रन बनाकर आउट हुए। तो ऐसे में दोस्तों, अब आप हमें नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए कि आप किंग्स इलेवन पंजाब के इस शर्मनाक प्रदर्शन को उन्हें दस में से कितने अंक देना चाहोगे। आप अपनी कीमती राय और विचार हमें नीचे कमेंट में ज़रूर बताइएगा।